Hey guys welcome back to my channel आज की इस वीडियो में हम ऑकलैंड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पिछली वीडियो में हमने विलियम बेंटिक को कवर किया था। विलियम बेंटिक के बाद sir Charles Metcalfe governor general of India बनते हैं 1835 से 1836 तक। और सर चार्ल्स मेटकाफ के बाद Auckland governor general of India बनते हैं। ऑकलैंड का time period as a governor general of India 1836 से 1842 तक था। सबसे पहले हम पॉलिटिकल इवेंट्स को समझेंगे, जो ऑकलैंड के टाइम में हुए थे। 1823 में एक दुरानी नाम का एम्पायर ख़त्म हो गया था मतलब कि एंड हो गया था, और दोस्त मोहम्मद खान अफ़गानिस्तान का अमीर बन गया था। दोस्त मोहम्मद खान ने काबुल और गजनी की गद्दी को हड़प लिया था। दोस्त मोहम्मद खान पेशावर पर भी अपना कंट्रोल करना चाहता था, लेकिन उस टाइम सिखों ने पेशावर पर कंट्रोल कर रखा था। पेशावर सिखों के कंट्रोल में था। फिर महाराजा रंजीत सिंह की लीडरशिप में सिखों की आर्मी ने दोस्त मोहम्मद की फोर्सेस पर अटैक कर दिया। दोस्त मोहम्मद की फोर्सेस को दोस्त मोहम्मद का बेटा मोहम्मद अकबर खान कमांड कर रहा था। दोस्त मोहम्मद की आर्मी सिखों को हरा देती है, लेकिन फिर भी पेशावर दोस्त मोहम्मद को नहीं मिल पाता है और फिर होता ये है, दोस्त मोहम्मद ऑकलैंड से हेल्प मांगते हैं। दोस्त मोहम्मद खान सिखों और पर्शियन से घिरे हुए थे। एक तरफ़ से सिख से परेशान थे और दूसरी तरफ़ पर्शियन से। इसीलिए दोस्त मोहम्मद ब्रिटिशर्स से हेल्प लेना चाह रहे थे। वो ब्रिटिशर्स से फ्रेंडली रिलेशन बनाना चाह रहे थे ताकि दोस्त मोहम्मद को ब्रिटिशर्स से पेशावर हासिल करने में मदद मिल सके। और उधर ब्रिटिशर्स को भी खतरा था इस बात का कि कहीं रशिया इंडिया पर अटैक ना कर दे। एक्चुअली ब्रिटिशर्स को ये खतरा था कि कहीं रशिया, पर्शिया और अफ़गानिस्तान के थ्रू इंडिया पर अटैक ना कर दे, क्योंकि रशिया बहुत पावरफुल थी और तो और पर्शिया ने रशिया के सामने सरेंडर कर रखा था। मतलब कि रशिया का पर्शिया पर भी कंट्रोल था। अफ़गानिस्तान रशिया और इंडिया के बीच था। ब्रिटिशर्स रशियन अटैक से डरे हुए थे, इसीलिए ब्रिटिशर्स ने अफ़गानिस्तान में इंटरफेयर करना स्टार्ट कर दिया। लेकिन दोस्त मोहम्मद खान तो पेशावर लेना चाहता था रंजीत सिंह से, लेकिन रंजीत सिंह ब्रिटिशर्स के दोस्त थे। फिर एक ट्रीटी साइन होती है, treaty of Lahore. Treaty of Lahore Britishers और सिखों के बीच साइन हुई थी। इस ट्रीटी में बेसिकली ब्रिटिशर्स और सिखों ने आपस में ये प्रॉमिस किया था कि दोनों में से कोई भी एक दूसरे के दुश्मनों को शरण नहीं देगा। और ये भी डिसाइड हुआ था दोनों के बीच कि ना सिख और ना ही ब्रिटिशर्स एक दूसरे के मैटर्स में इंटरफेयर करेंगे। सिख और ब्रिटिशर्स की ये फ्रेंडशिप रंजीत सिंह की डेथ तक कंटिन्यू रही। रंजीत सिंह की डेथ 1839 में हुई थी। एक तरफ़ दोस्त मोहम्मद खान ब्रिटिशर्स से फ्रेंडशिप करना चाहते थे और दूसरी तरफ़ सिख भी ब्रिटिशर्स के दोस्त बन चुके थे। दोस्त मोहम्मद खान और सिखों में दुश्मनी थी। तो गाइज़ ऑकलैंड के पास दो ऑप्शंस थे। या तो ऑकलैंड दोस्त मोहम्मद खान के प्लान्स को अवॉइड कर सकता था, या फिर अफ़गानिस्तान पर अटैक करके दोस्त मोहम्मद को अफ़गानिस्तान से बाहर निकाल सकता था और वहाँ पर एक पपेट किंग बिठा सकता था।
ऑकलैंड ने सेकेंड वाला ऑप्शन चूज़ किया और वो शाह शुजा को अफ़गानिस्तान का पपेट किंग बनाना चाहता था। ऑकलैंड ट्रिपार्टाइट ट्रीटी साइन करता है 1838 में। ट्रिपार्टाइट ट्रीटी मतलब ऐसी ट्रीटी जो तीन पार्टीज़ के बीच साइन होती है। ट्रिपार्टाइट ट्रीटी रंजीत सिंह, शाह शुजा और Lord Auckland के बीच साइन होती है जून 1838 में। इन तीनों ने ये ट्रीटी बेसिकली इसीलिए साइन करी थी ताकि तीनों को एक दूसरे से ज़रूरत पड़ने पर हेल्प मिल सके। चलिए इस ट्रीटी के टर्म्स को समझ लेते हैं। शाह शुजा को थ्रोन पर बिठाला जाएगा। सिख शाह शुजा को आर्मी प्रोवाइड करेंगे। शाह शुजा अब से फॉरेन पॉलिसी हैंडल करेगा और इनके एडवाइज़र ब्रिटिशर्स होंगे। रंजीत सिंह का इंदस रिवर के राइट बैंक पर अधिकार हो गया था। इस ट्रीटी में शाह शुजा ने सिंध का एरिया गिव अप कर दिया था। तो गाइज़ ये थी ट्रिपार्टाइट ट्रीटी, जिसका मकसद बेसिकली अफ़गानिस्तान को कैप्चर करना था और शाह शुजा को अफ़गानिस्तान की गद्दी पर बिठालना था। फिर First Anglo Afghan वॉर होती है 1838 से 1842 तक। दोस्त मोहम्मद खान ब्रिटिशर्स के आगे सरेंडर कर देता है और अफ़गानिस्तान की गद्दी पर शाह शुजा को बिठाल दिया जाता है 7 अगस्त 1839 में। दोस्त मोहम्मद को कलकत्ता में जेल में डाल दिया जाता है, लेकिन शाह शुजा गद्दार था, इसीलिए अफ़गानिस्तान के लोग शाह शुजा को रूलर की तरह एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे। फिर होता ये है कि एक शुजाउद्दौला नाम का अफ़गान होता है, वो शाह शुजा को मार डालता है। अफ़गानिस्तान के लोगों के अंदर बहुत गुस्सा था और वो विद्रोह कर देते हैं। अफ़गानीस के गुस्से का शिकार ब्रिटिश सोल्जर्स होते हैं, बहुत सारे ब्रिटिशर्स मारे जाते हैं। तो गाइज इस वॉर का रिज़ल्ट ये निकलता है कि ब्रिटिशर्स एक ट्रीटी साइन करते हैं जिसमें ये डिसाइड होता है कि दोस्त मोहम्मद को गद्दी वापस मिल जाती है। इस वॉर से ब्रिटिशर्स के लिए कोई भी बेनिफिशियल रिजल्ट नहीं निकला, बल्कि इस वॉर की वजह से काफ़ी सारे ब्रिटिश सोल्जर्स मारे गए। ये वॉर बस एक बेवकूफ़ी थी ऑकलैंड की और इसमें करोड़ों रुपए वेस्ट हो गए। तो गाइज़ ये थी First Anglo Afghan war. Auckland के टाइम में ही महाराजा रंजीत सिंह की डेथ हो गई थी 1839 में। महाराजा रंजीत सिंह के सात बेटे थे। महाराजा रंजीत सिंह की डेथ के बाद उनके बेटों में बिल्कुल भी यूनिटी नहीं थी, इसीलिए एक एक करके सारे बेटे उनके मर जाते हैं। ऑकलैंड के टाइम में ही लास्ट मुगल एम्परर बहादुर शाह ज़फ़र गद्दी पर बैठा था। सो गाइज हम ऑकलैंड के टाइम में जो इवेंट्स हुए थे उसे पढ़ चुके हैं। I hope guys आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएँ कि वीडियो कैसी लगी। और ऐसी ही और भी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.